Hello everyone, welcome to Civilstap Teaching Exam. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, that is about most important topics for unit 5। अब Unit- 5 की मैं बात करूं, Unit- 5 आपका Developmental Biology है एंड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट्स है एंड स्टूडेंट्स को थोड़ा सा डिफिकल्ट भी लगता है। क्यों डिफिकल्ट लगता है? क्योंकि बहुत सारे जीन्स हैं, बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हैं जो कि आपको लर्न करने होते हैं। लेकिन एक बेस्ट बात भी है कि इस, इस यूनिट से आप बहुत ज़्यादा स्कोर भी कर सकते हो। बहुत ज़्यादा स्कोरिंग यूनिट है वो भी Developmental Biology को माना जाता है, क्योंकि एक बार अगर आपने सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स रिवाइज कर लिए, लर्न कर लिए, then उन्हीं से डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। बहुत ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चंस आप बोल सकते हो, उतने ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चंस नहीं आते, राइट। सो अब हम बात करेंगे कि इसमें भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट ऐसे कौन से आप बोल सकते हो टॉपिक्स हैं जहां से आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन या बहुत ज़्यादा वेटेज जो है वो टॉपिक्स रखते हैं। तो ये एनालिसिस जितने भी अभी आपके CSIR NET के लाइफ साइंसेज के एग्जाम कंडक्ट हुए हैं, तो उसमें जितने भी आपके क्वेश्चंस आए हैं उनको रिगार्डिंग के, उनको रेफरेंस रखते हुए ये आपके सामने डेटा जो है वो रखा जाएगा कि what are the most important units for this unit, that is Developmental Biology. So before proceeding, आपके पास, अ, एक नोटिफिकेशन that, uh, Civilstap की तरफ से आपके लिए बहुत सारे बैचेस जो हैं वो अवेलेबल हैं for HP TGT commission, PGT commission, D triple S B TGT. If you want to join any of these batches you can contact on this number as well as you can download the app from Play Store, right? चलिए, सो अगर हम बात करते हैं सिलेबस की, Developmental Biology में सबसे पहले सिलेबस की अगर हम बात कर लेते हैं तो आपके पास एक यूनिट जो है, वैसे आपके पास 13 यूनिट्स रहते हैं, 13 में से जो आपका फिफ्थ यूनिट है that is Developmental Biology. Fifth unit भी आपका 5 डोमेन्स में फर्दर डिवाइडेड है एंड 5 डोमेन्स में आप देख सकते हो इसमें पहले बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं डेवलपमेंट के, सेकंड में आपका gametogenesis, fertilization and early development है, थर्ड में आपका मॉर्फोजेनेसिस, ऑर्गेनोजेनेसिस एनिमल्स में है, fourth is about plant development and fifth is about programmed cell death, senescence, ageing, जिसपे आप पढ़ते हैं। तो ये सारे के सारे यूनिट्स जो हैं, एक यूनिट फर्दर जो है 5 डोमेन्स में डिवाइडेड है। अब क्या होता है, इतने सारे डोमेन्स हैं, इतना सारा आप बोल सकते हो लेंदी यूनिट है, तो कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप कवर करेंगे, कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप स्किप भी कर सकते हो। तो जी बिल्कुल आप स्किप कर सकते हो, लेकिन स्किप आप कौन से टॉपिक कर सकते हो जिनसे क्वेश्चंस आपके बहुत ही कम आए हैं या फिर जो एनालिसिस है उससे चांसेस बहुत कम हैं। और कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जहां से चांसेस बहुत ज्यादा हैं जो कि अभी हम बात करने वाले हैं, वो ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको स्किप करने के बारे में आप नहीं सोच सकते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। फर्स्ट अगर मैं बात करूं, this is from आप बोल सकते हो PYQ की एनालिसिस के बाद जो है ये डाटा आया है।
तो first is developmental in mammals. अब मैमल्स की बात करें तो सबसे ज्यादा questions, more than 25 plus question जो है वो आपके इस टॉपिक से देखे गए हैं फ्रॉम डेवलपमेंट इन मैमल्स। तो इसमें आप गैमेटोजेनेसिस पढ़ते हो, गैमीट्स की फॉर्मेशन, फर्टिलाइजेशन, क्लीवेज, ब्लास्टुलेशन, गैस्ट्रुलेशन, सबसे क्वेश्चंस देखे गए हैं। So most majority of the questions आपके यहाँ से इस टॉपिक से आए हैं। तो ये टॉपिक तो ऐसा है कि आप स्किप जो है बिल्कुल नहीं कर सकते, आपको थॉरली जो है ये कवर करके जाना पड़ेगा। नेक्स्ट मैं बात करूं ड्रोसोफिला, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब Developmental Biology जब आप पढ़ोगे तो अब आप देखोगे कि Developmental Biology का सिलेबस ऐसा डिजाइंड है, स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म की डेवलपमेंट के बारे में आपका जो है वो आपसे पूरा के पूरा थ्योरी सेक्शंस रहता है कि वहां से आपको कवर करना होता है। जैसे ड्रोसोफिला हो गई, सी अर्चिन, उसके बाद अगर हम बात करें फ्रॉग, एम्फीबियंस, एव्स, सब में जो है आपके बेसिक जो है सिलेबस ऐसा डिजाइन है। तो उसमें से भी अगर हमने देखना हो तो ड्रोसोफिला जो है वहां से बहुत ज्यादा आपके क्वेश्चंस उठ के आए हैं। एंड कहाँ से आए हैं, जो बेसिकली जीन्स। अब इसमें मैंने आपको ऑलरेडी बताया Developmental Biology में जीन्स जो हैं वही सबसे मेजोरिटी वाला जो रोल है वो प्ले कर रहे हैं। अगर आपने वो पढ़ लिया आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस जो हैं वो बनने वाले हैं। पैटर्न फॉर्मेशन में जो जीन्स मेजरली है वहां से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस उठ के आए हैं। एंड अपार्ट फ्रॉम that जो म्यूटेशन केसेस हैं अकॉर्डिंग टू that jeans की ये जीन्स है वो म्यूटेट हो गया फिर क्या रिजल्ट होगा, उस पर भी आपके बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो देखने को मिले हैं। उसके बाद हम आते हैं, इसमें भी आपके 25 प्लस जो है वो क्वेश्चंस देखने को मिले हैं फ्रॉम ड्रोसोफिला। ये आपके जितने भी अभी तक के CSIR NET के एग्जाम कंडक्ट हुए हैं उसके रेफरेंस में आपके सामने ये डेटा रखा जा रहा है। Next is amphibian development, frogs के बेसिस पे हम यहाँ पे डेवलपमेंट पढ़ते हैं, वहां से भी आपको बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिले हैं around 25 plus. And plant development में से भी। तो ये ऐसे कुछ टॉपिक्स हैं जो कि आप स्किप करने के बारे में नहीं सोच सकते, आपको ये पढ़ के ही जाना पड़ेगा if you have to score in this unit. Next हम बात करते हैं सी अर्चिन की, बहुत इंपॉर्टेंट है, 20 प्लस क्वेश्चन यहाँ से भी आपको देखने को मिले हैं in the past few exams, not few, all exams, sorry all question papers. Next हम बात करते हैं सी अर्चिन की। सी अर्चिन में डेवलपमेंट जो है उस पर भी क्वेश्चंस आपको देखने के मिले हैं। कौन से फर्दर टॉपिक्स हैं, जैसे पॉलीस्पर्मी ब्लॉक हो गया, फर्टिलाइजेशन, स्पेसिफिकेशन, इन सबसे क्वेश्चंस आपके पास देखने को मिले हैं। नेक्स्ट is C elegans. ये कुछ ऐसे आपके टॉपिक हैं, वेटेज ऐसे ही है फ्रॉम हाई टू लो, सबसे ज्यादा जो है यहाँ पे, फिर भी हाई भी आप देखो 25 प्लस 20 प्लस, ये एक ऐसा नंबर है कि इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। ये टॉपिक्स ऐसे हैं जिनको आप इग्नोर नहीं कर सकते। 20 प्लस यहाँ से क्वेश्चन उठ के आए हैं, 20 प्लस सी एलिगेंस से क्वेश्चन उठ के आए हैं। लिम्ब डेवलपमेंट में से आपके 10 प्लस क्वेश्चंस अराउंड 11-12 क्वेश्चन, क्वेश्चंस अभी तक आपके यहाँ से देखे गए हैं। नेक्स्ट मैं बात करूं बेसिक कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट्स की, स्टेम सेल्स क्या है, पोटेंसी क्या है, हर बार क्वेश्चंस आते हैं। स्पेसिफिकेशन पे हर बार क्वेश्चंस जो है वो देखे गए हैं। 10 प्लस क्वेश्चंस जो है आपके यहाँ से भी देखे गए हैं। तो ये आपके, आप बोल सकते हो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं एंड ये आप स्किप नहीं कर सकते ये वाले टॉपिक्स। नेक्स्ट मैं बात करूं कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जहां से लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखे गए हैं। फॉर एग्जाम्पल 5 6 7 या फिर 4 5 6 7 ऐसे कुछ क्वेश्चंस देखे गए हैं। तो क्वेश्चंस देखे गए हैं उस हद तक नहीं देखे गए हैं। जैसे अगर मैं बात करूं रीजनरेशन की, तो उसके टाइप्स पे कितने टाइप्स के रीजनरेशन होते हैं उस पे आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं। आई लेंस इंडक्शन वर्टिब्रेट्स में कैसे प्रोसेस होती है उसमें भी आपके कुछ क्वेश्चंस देखे गए हैं। Apart from that mouse and chick development में इतने ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आए हैं कंपैरेटिवली। अगर हम Drosophila, C elegans, sea urchin की बात करें तो इनमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके इतने ज्यादा नहीं देखे गए हैं, लेकिन आए हैं। तो ये ऐसे टॉपिक्स हैं कि बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी हम बोल सकते हैं 5 टू 10 क्वेश्चंस यहाँ से आपके देखे गए हैं। तो ये थे कुछ आपके ऐसे 11 टॉपिक्स जो कि आप बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते अगर आप CSIR NET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। ये यूनिट आपका बहुत ज़्यादा स्कोरिंग यूनिट हो सकता है एंड ये आपके मेजोरिटी ऑफ द टॉपिक्स ऐसे हैं जहां से मोस्ट आपके क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिल सकते हैं। That's all about this video. Thank you so much.